देश में पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमतों को कम करने की मांग करने वालों के लिए इस सच्चाई को जानना बेहद ज़रूरी है। पेट्रोल और डीजल की ये बढ़ती कीमतें कांग्रेस के दौर के गुनाह का परिणाम है। बहुत कम लोगों को मालूम होगा कि सरकार के ऊपर इस वक्त एक दशमलव तीन लाख करोड़ रुपए का कर्ज है। जी हाँ, ये कर्ज ऑयल बांड के रूप में है और कांग्रेस के जमाने का है। ये ऑयल बांड पूर्व प्रधानमंत्री manmohan singh के ज़माने में जारी किए गए थे। ऑयल बांड दरअसल ऑयल मार्केटिंग कंपनियों को कैश सब्सिडी के बदले में जारी किए जाते हैं। इनके जरिए इंडियन ऑयल, hpcl और bpcl जैसी कंपनियां किसी भी समय नगद पैसा उठा सकती हैं। इनके ब्याज और मैच्योरिटी पर पुनर्भुगतान का जिम्मा सरकार का होता है। उस दौर में तेल कंपनियां अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पेट्रोल के दामों से कम कीमत में तेल बेच रही थीं। सरकार इन कंपनियों को घाटे की क्षतिपूर्ति कर रही थी। कांग्रेसी सरकार के जमाने का यही पाप मोदी सरकार के सिर पर आ गया है। मोदी सरकार को वित्तीय वर्ष 2021 से 22 में बीस हजार करोड़ का यही बोझ उठाना है। ये बोझ ऑयल बांड के पुनर्भुगतान और उन पर ब्याज के तौर पर है। अगले छह सालों में मोदी सरकार को एक दशमलव तीस लाख करोड़ का ये बोझ उठाना है। पूर्व पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान भी इस बोझ के लिए यूपीए सरकार को जिम्मेवार ठहरा चुके हैं। उन्होंने भी तेल की कीमतों में बढ़ोतरी के लिए इस बोझ को ही मुख्य वजह करार दिया था। कांग्रेस के दौर की सरकार ने जो कई लाख करोड़ का बोझ विरासत में छोड़ा था, उसी का खामियाजा आज की सरकार को उठाना पड़ रहा है। भारत अपनी घरेलू जरूरत की पूर्ति के लिए अस्सी फीसदी तेल का आयात करता है। अगर आंकड़ों की बात करें तो इकतालीस हजार एक सौ पचास करोड़ के ऑयल बांड साल 2019 से 2024 के बीच मैच्योर होंगे। सरकार पिछले दशक से ही इन पर दस हजार करोड़ सालाना का ब्याज भुगतान कर रही है। ये वो सच्चाई है जिसे जानबूझकर आम जनता से छिपाया गया है।